स्टोलल में 108 एम्बूलेंस करमचारी सामुहिक अपकास पर चले गए हैं जिसके चलते एम्बूलेंस दीवा पूरी तरह से प्रभावित नजरा रही है रोगियों को भी काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है रोगी निजी बाहनों से इलास करवाने के लिए अस्पताल पहुंच रहे हैं आपको बता दें कि परदीस पर में करीबन 1100 करमचारी अपकास ले चुके हैं करमचारीों का कहना है कि बे अपनी जान दाव पर लगा कर कोबिट काल में भी मरीजों को लाने ले जाने का कारया कर रहे हैं यहां तक कि उनके कई साथ ही कुरोना की चपेट में आ चुके हैं लेकिन उनके जोस्त में उसके बाब जूद भी कोई कमी नहीं आई सबी करमचारीों को उमीद थी कि उच अधिकारी उनके इस सेवा पर खुश होंगे और उने सावाशी देंगे उनका बेतन भी बढ़ाया जाएगा लेकिन उनके उच अधिकारी लगातार उनसे धुर्बेवार कर रहे हैं जिसकी वज़ा से उनका मनोवल तूटने लगा है उन्हें 15,000 रुपे बेतन देने के आदिश दिया गे थे लेकिन इन आदिशों पर भी अभी तक कंपनी ने अमल नहीं किया कंपनी परवंदन उन्हें कभी 8,000 रुपे बेतन दे रही है तो कभी 9,000 रुपे बेतन दे रही है कम बेतन मिलने से सबी करमचारी बहुत परिशा इसलिए उन्होंने उपयक्त सोलन को ग्यापन सौंप कर उचित कारेवाई करने की माँनेघी ए उन्होंने बताया कि 108 और 102 एंबॉलस कर्मियों ने मुक्या चिक्सका अधिकारे को एंबॉलस की चाबियां सौंप दी है उन्होंने चेताबनी भी दी है कि जल्द कमपनी परवं नाम रोहित है मैं कंडाघाट में 108 में पाइलेट के पदबे तैनात हूं अभी 2020 जनवरी आठ तारीक को कोट की तरफ से हमारे को हमें 15,000 सेलरी देने की जो ओर्डर थे वो पास हुए थे लेकिन तब से आज तक हमें वो 15,000 पर नहीं मिले हैं पूरे देश ने जब करोना मामा हमारी के समय सब कुछ बंद था हमने उस समय अपनी ड्यूटियां की दिन रात अपनी ड्यूटियां दी है हमने जहां अन्य राजियों में लोगों को प्रोच साहित किया गया उनको उनकी तनक्वाएं बढ़ा ही गई हमारे साथ फिर वे बेदबाव क्यों जब अधर स्टे प्रोच शुरू हो गया है तो हमने इससे पहले भी अभी बारत तारीक को हमारी एक मिटिंग थी वहां पर शिमला बुलाया गया था तो वहां से भी हमें कुछ संतोष जनक जो जवाब है वो नहीं मिला है अभी तक तो जिसके जिस्वजा से जितने भी समस्त करमचारी है 108 और 102 के वो सामुई कवकाश पर चले गए है इसके लिए जो ग्यापन है वो डी सी साब को दे दिया गया है और जो गाडियों की चाबियां है वो सीमो साब को हैंड़ोवर कर दी गई है जी इस समय जो हम रीजिनल हॉस्पिटल सोलन में है तो यहां जितनी भी गाडियां 108 औ 102 है उनकी चाबियां भी उनके मेडिकल ऑफिसर्स को जमा करवा दी गई है सर यह जैसे ही मतलब हमारा जो पिछला पैसा है वो हमारे अकाउंट में आ जाए या हमें इस बार आश्वाशन से बात नहीं चलेगी हमें रिटन में सारे ओडर चाहिए जैसे ही जो रिटन ओडर ह हमारे पास आते हैं हमारा यह जो अमुक अवकाश है वो समाप्त हो जाएगा